नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला telegram जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला telegram ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा S S daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study for exams में। दोस्तों, यह लेखपाल के सामान्य अध्ययन सीरीज का चौथा वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं, अगर आप इनको लेना चाहते हैं तो इन दोनों नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। लोग, निम्नलिखित में से किस यंत्र का उपयोग अति निम्न ताप को मापने के लिए किया जाता है? कोलोरोमीटर, कैथोटोमीटर, क्रायोमीटर या साइक्लोट्रॉन? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी, क्रायोमीटर का जो प्रयोग किया जाता है वह अति निम्न ताप को मापने में किया जाता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं हुआ आपको पहचानना है। एक तरफ माध्यम है और दूसरी तरफ जो है प्रकाश की चाल मीटर पर सेकंड में यहाँ पे दर्शाई गई है। कांच, जल, हीरा या निर्वात? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए, कांच में जो है प्रकाश की जो चाल होती है वह दो लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड होती है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। बाकी अन्य जो है जल में जो है प्रकाश की चाल वह दो दशमलव दो पाँच गुणे दस पावर आठ होती है, हीरा में एक दशमलव दो चार गुणे दस पावर आठ होती है और निर्वात में जो है वह तीन लाख किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड होती है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, हाल ही में world economic situation and prospects 2021 से किस संगठन ने जारी किया है? यह रिपोर्ट किस संगठन ने जारी की है? WTO, World Bank, United Nation या आईएमएफ? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी, यूनाइटेड नेशन ने जो है world economic situation and prospects report 2021 को जारी किया है। बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ की, तो इसकी जो स्थापना हुई थी वह 24 अक्टूबर दो सौ चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को इसकी स्थापना हुई थी और वर्तमान में इसका जो मुख्यालय है वह न्यूयॉर्क में है।
और इसके कुल एक सौ तिरानवे सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के कुल एक सौ तिरानवे सदस्य हैं और वर्तमान में जो है इसके महासचिव वह एंटोनियो गुटेरेस हैं। तो इस प्रकार जो है हम लोग यूनाइटेड नेशन संबंध में सभी प्रमुख बिंदुओं को भी कवर कर लिए हैं। आए हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश शासन के समय अर्थव्यवस्था को खोखला करने वाला इकोनॉमिक ड्रेन के सिद्धांत के बारे में एक किताब लिखी थी? Adam Smith, Karl Marx, Dada Bhai Naoroji या कौटिल्य? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, दादा भाई नौरोजी ने जो है इकोनॉमिक ड्रेन्स के सिद्धांत पर एक बुक लिखी थी जिसका नाम था poverty and un British rule in India था और इसका प्रकाशन जो है वह 1901 में किया गया था। यह भी परीक्षा में पूछा गया है इस पुस्तक का प्रकाशन कब हुआ था। और इन्होंने जो है सर्वप्रथम आर्थिक निकास की अवधारणा प्रस्तुत की थी दादा भाई नौरोजी ने। आते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही सुमेलित नहीं हुआ आपको पहचानना है। एक तरफ झरना और दूसरी तरफ नदी है। शिव समुद्रम कावेरी, पुनासा पूर्णा नदी, चूलिया चंबल, धुआंधार नर्मदा। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी पुनासा। पुनासा जो है यह पूर्णा नदी पर ना स्थित होकर यह चंबल नदी पर स्थित है, चंबल नदी पर। और पुनासा झरना जो है यह राजस्थान में स्थित है। बाकी शिव समुद्रम जो है यह कावेरी नदी पर स्थित है, चुलिया चंबल नदी पर स्थित है और धुआंधार जलप्रपात जो है यह आपके नर्मदा नदी पर स्थित है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए अगला प्रश्न लोग। नीचे दिए गए जापान के द्वीपों का उत्तर से दक्षिण अनुक्रम आपको पहचानना है। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है। जो द्वीप हैं वो होकाइडो, होन्शु, शिकोकू और क्यूशी है। तो इसका जो सही आंसर है सबसे उत्तर में होकाइडो है, इसके बाद होन्शु है, फिर शिकोकू है और लास्ट में जो है वह क्यूशू है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। यह भी आप लोग जान लीजिए कि जापान का जो सबसे बड़ा द्वीप है वह आपका होन्शु द्वीप है, होन्शु। और इसी पे जो है जापान की राजधानी टोक्यो स्थित है। जापान की जो राजधानी टोक्यो है यह होन्शु द्वीप पर ही स्थित स्थित है। आइए अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित कथन किस ग्रह के बारे में कहा जा रहा है? यहाँ पे चार स्टेटमेंट है। यह सूर्य की जो परिक्रमा है वह उनतीस दशमलव पाँच वर्ष में पूरा करता है। इसके वलयों की संख्या सात है। सौरमंडल में सर्वाधिक उपग्रह बयासी जो है वह इसी का है और इसका सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है। आपको बताना है यह किस उपग्रह के बारे में, किस ग्रह के बारे में चर्चा की जा रही है, किस ग्रह के बारे में बताया जा रहा है। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी शनि के बारे में। यह जितनी विशेषताएं हैं सब सभी जो है वह शनि की विशेषताएं हैं। शनि जो है वह सूर्य की परिक्रमा कुल उनतीस दशमलव पाँच वर्ष में पूरा करता है और इसके वलयों की जो संख्या है वह कुल सात है।
और सौरमंडल में सर्वाधिक उपग्रह शनि के पास है और कुल बयासी उपग्रह शनि के पास है। और इसका जो सबसे बड़ा उपग्रह है उसका नाम टाइटन है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। ये आप लोगों को विशेष प्रकार प्रश्न बनाया गया था जिससे आपको एक प्रश्न के अंदर अधिक से अधिक जानकारी मिल सके। इसी प्रकार से आगे भी बनाया जाएगा प्रश्न आप लोगों को इस प्रकार का। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में किस शहर की दुर्गा पूजा को यूनेस्को द्वारा मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया गया है? आपको बताना है यह किस शहर का, लखनऊ, कोलकाता, हैदराबाद या ग्वालियर। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी कोलकाता का। कोलकाता शहर की दुर्गा पूजा जो है यूनेस्को ने मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के प्रतिनिधि सूची में शामिल कर लिया है। और ये सूची में जो है भारत कुल अब चौदह हो गई है, चौदह अमूर्त सांस्कृतिक विरासत स्थल हो गया है। बात करते हैं यूनेस्को की, तो यूनेस्को की जो स्थापना हुई थी वह 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और भारत जो है इसका सदस्य 1946 में इसका सदस्य हुआ था। और वर्तमान में जो है इसका मुख्यालय जो है वह पेरिस में स्थित है। पेरिस, और पेरिस जो है ये आपके फ्रांस में स्थित है। आ जाते हैं अगला प्रश्न लोग। क्षेत्रफल के दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व, मन्नार खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व, मानस बायोस्फीयर रिजर्व या कच्छ का रण बायोस्फीयर रिजर्व। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी कच्छ का रण बायोस्फीयर रिजर्व जो है यह क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व है और यह जो है गुजरात में स्थित है। बात करते हैं नोकरेक की, तो नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व जो है यह आपके मेघालय में स्थित है। मेघालय में नोकरेक है। मानस जो है आपके असम में है। भारत में कुल बायोस्फीयर रिजर्व जो संख्या है वह कुल 18 है वर्तमान में। यह भी आप लोग नोट करते चलिएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं हुआ आपको पहचानना है। एक तरफ जीवधारी या दूसरी तरफ जो है वैज्ञानिक नाम है। यहाँ पे मेढक, मक्की, गेहूं और सरसों का दिया है, उसमें आपको पहचानना कौन सही सुमेलित नहीं है। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, गेहूं का जो वैज्ञानिक नाम होता है वह ट्रिटिकम एस्टिवम होता है। यह जो है सही सुमेलित नहीं है, तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक रूप से सबसे मीठा होता है? लैक्टोज, ग्लूकोज, सुक्रोज या फैक्ट्रोज फ्रक्टोज। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी फ्रक्टोज जो है यह प्राकृतिक रूप से सबसे मीठा होता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। और फ्रक्टोज जो है यह शहद बेल और जामुन में जो है पाया जाता है फ्रक्टोज। आते हैं अगला प्रश्न लोग। नासा द्वारा लॉन्च किए गए अंतरिक्ष यान पार्कर सोलर प्रोब ने इतिहास में पहली बार सूर्य के कोरोना को छुआ है। यह यान किस वर्ष लॉन्च किया गया था? यह आप लोगों को स्पेशल प्रश्न बनाया गया है कि सोलर पार्कर सोलर प्रोब किस अंतरिक्ष एजेंसी का अंतरिक्ष मिशन है? तो यह आपका नासा का है। इसे कब लॉन्च किया गया था? तो इसे जो है 12 अगस्त 2018 को इसे लॉन्च किया गया था। 12 अगस्त 2018 को लॉन्च किया गया था। और पार्कर सोलर प्रोब जो है यह किससे संबंधित है? तो यह जो है सूर्य से संबंधित है, पार्कर सोलर प्रोब। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारत ने किस वर्ष तक टीबी के उन्मूलन का लक्ष्य रखा है? 2022, 2023, 2025 या 2028? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी 2025 तक भारत ने टीबी के उन्मूलन का लक्ष्य रखा है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। टीबी जो है यह एक जीवाणु जनित रोग है और इसका एक टीका है जिसे बीसीजी के नाम से जाना जाता है। बीसीजी के नाम से जाना जाता है टीबी की रोकथाम के लिए। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में chief of staff defence chief of staff committee के अध्यक्ष का पदभार किसने संभाला है? M M Naravane, Karambir Singh, Vijay Kumar Singh, R K S Bhadauria. तो इसका जो सही आंसर है वह option A M M Naravane ने जो है चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष का पद संभाला है और यह जो है भारत के थल सेना प्रमुख भी हैं। इन्होंने जो है बिपिन रावत की जगह ली है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। शत प्रतिशत कोविड टीकाकरण दोनों डोज का लक्ष्य हासिल करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना? लक्षद्वीप, दिल्ली, लद्दाख या अंडमान और निकोबार द्वीप समूह? तो इसका जो सही आंसर है वह आपका ऑप्शन डी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है यह शत प्रतिशत कोविड टीकाकरण दोनों डोज का लक्ष्य हासिल करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। कुवत उल इस्लाम मस्जिद इस्लामी पद्धति द्वारा भारत में पहली मस्जिद है। इसका निर्माण किसने करवाया था वो आपको बताना है। कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, शाहजहां या औरंगजेब? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो है कुवत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया था और यह जो है गुलाम वंश का संस्थापक भी है कुतुबुद्दीन ऐबक। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग।
हाल ही में किस कंपनी ने डिजिटल भुगतान तक पहुंच के लिए भारत में 500 गांवों को गोद लेने के लिए पायलट शुरू किया है? फ़ोन पे, गूगल पे, व्हाट्सएप या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी व्हाट्सएप ने यह शुरू किया पायलट, जिनमें 500 गांवों को गोद लेकर। और यह जो गांव होंगे यह महाराष्ट्र और कर्नाटक के होंगे, कर्नाटक व महाराष्ट्र के गांव होंगे। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। I S F R 2019 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले राज्यों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। यहाँ पे चार राज्य दिया गया है, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा। चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। मध्य प्रदेश में वनों का जो क्षेत्रफल है वह सतहत्तर हज़ार चार सौ इक्यासी है। अरुणाचल प्रदेश में छाछठ हज़ार छः सौ अट्ठासी है। छत्तीसगढ़ की बात करते हैं, छत्तीसगढ़ में कुल पचपन हज़ार छः सौ ग्यारह है और उड़ीसा में जो है इक्यावन हज़ार छः सौ सत्रह वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में है, फिर अरुणाचल प्रदेश में, फिर छत्तीसगढ़ में और अंत में जो है यह उड़ीसा में है वनों का क्षेत्रफल। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में Gaza capital business book prize 2020 किसने जीता है? रतन टाटा, मिहिर दलाल, शशि थरूर या चेतन भगत? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी मिहिर दलाल। मिहिर दलाल ने जो है Gaza capital business book prize 2020 को जीता है और यह एक जर्नलिस्ट है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं हुआ आपको पहचानना है। एक तरफ अभिलेख है, दूसरी तरफ शासक है। ऐहोल, अशोक, जूनागढ़, रुद्रदामन प्रथम, नासिक गौतमी पुत्र, हाथी गुम्फा, खारवेल। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए ऐहोल अभिलेख जो है यह अशोक संबंधित नहीं बल्कि यह पुलकेशिन द्वितीय संबंधित है, पुलकेशिन द्वितीय। और यह एक चालुक्य शासक था और इसी ने जो है हर्षवर्धन को हराया था। आते हैं अगला प्रश्न लोग। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? हेग, जिनेवा, एम्स्टर्डम, सिंगापुर। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी एम्स्टर्डम में। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का जो मुख्यालय है वह एम्स्टर्डम में स्थित है। अब एम्स्टर्डम जो है यह नीदरलैंड में है। इसका जो ऑप्शन सही है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी का गठन कब किया गया था? 2001, 2005, 2010 या 2012? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी 2010 में। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल अर्थात एनजीटी का जो एनजीटी की जो स्थापना की गई थी वह राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के तहत 18 अक्टूबर 2010 को की गई थी।
18 अक्टूबर 2010 को इसकी स्थापना की गई थी और इसका जो मुख्यालय है वह नई दिल्ली में स्थित है। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है और यह पर्यावरण के क्षेत्र में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है एनजीटी की। आप लोग कितने प्रश्न सही हो रहे हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ छिहत्तर या उन्नीस सौ छप्पन? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए उन्नीस सौ छियासी में भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। किसी प्रजाति को विलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में नहीं देखी गई, पचास वर्षों से, पंद्रह वर्षों से, बीस वर्षों से या दस वर्षों से। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी पचास वर्षों से। अगर कोई प्रजाति विलुप्त तभी मानी जा सकती है जब वो अपने प्राकृतिक आवास में पचास वर्षों से अधिक नहीं देखी गई है और इसे जो है आईयूसीएन निर्धारित करता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आ जाते हैं अगला प्रश्न लोग। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किसके लिए जाना जाता है? जिराफ, एक सींग वाले गैंडे के लिए, घोड़ा के लिए या जंगली गधा के लिए? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी एक सींग वाले गैंडे के लिए काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य जाना जाता है। आप लोग कमेंट बॉक्स बताइए कि काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है, जिसे, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी और इसे जो है उन्नीस सौ पचासी में विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया था काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य को। आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताइएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।